समण संग यानि जितने भी समण हैं उन सब के सारे अंग साथ साथ यानि सब जितने अंग हैं वो सब साथ रहें संग रहें तो समणों का संग समणियों का संग और सारा मिलाकर संग कि जो समण संग सब्द है और जो समण है यह बहुत तेजी से पिछले साथ आठ महिने के अंदर पूरे देश में और देश के बाहर एक-एक व्यक्ति जो समण है उसके कान में पढ़ता जा रहा है टवर लांखों की संगता में लोग समर सब्द को जान गए है पेचान गए है अगा मगर तोड़े से परिसान रहते हैंита के यह समण सब्द का मतलब क्या है संड के साथ में बुद्ध को देखते हैं जोतिवा फुले को देखते हैं डý daryad साफ को देखते हैं की जितने भी समढ समाज के समढ संग के समढ लोगों के जो अच्छे बड़े काम करने वाली लोगहें महान ऊजो पुर्षार्थ करने वाले लोग हैं, उनको देखते हैं तो समझते हैं कि उनसे समर्श कुछ है पर पूरी जानकारी नहीं और हम जो यहां काम कर रहे हैं और जिसमें यह जो गोल्डन रूल है, जो अमर नियम है, समर्शंग के उसमें जो पहला नियम है केवल समण। दूसरा नियम है समण संग चंदा कभी नहीं लेगा। तीसरा नियम है जाति अभ्यास कभी नहीं। चौथा नियम है केवल संगवाद, पांच्वा नियम है पद, पतिष्टा, मंच, माला कभी नहीं, छटा नियम है पंजीकरण कभी नहीं, सात्वा नियम है संगादी से सबसे उपर, आठ्वा नियम है संग राजिती में कभी नहीं जाएगा, नौमा नियम है, संग धातक की बापसी संग में कभी नहीं, दस्वा नियम है, उपरोग तो नौ विने संग का आधार है, ये ना कभी बद्दे जाएंगे, ना खत्म किये जाएंगे, ना कभी आमानने किये जाएंगे. ये वो बेसिक आधार या प्रियंबल इसको बोल सकते हैं जो हमारे समण संग का मूल आधार है जिस पर समण संग खड़ा हुआ है तो इसका जो सबसे पहला आधार है जो पहला इस थंब है इस पूरे समण संग की बिल्डिंग का वो है कि समण संग में केवल समण ही हो सकते हैं तो सबसे पहले ये जानने कि समण कौन कौन से हैं और समण का अर्थ क्या है और समण सब्द कहा है ये उन लोगों के लिए खास ताओर से जानना ज़रूरी है जो दिन रात दिन रात दिन रात लोगों को समण संग के वारे में रिमाइंड करा रहे हैं याद करा रहे हैं बता भी नहीं पाएंगे कि समर्ण संग क्या है और केफल समर्ण क्यों आएय कि जब हम सम्ण की बात कर रहे हैं तो समर्ण संग में आना इसलिया जरूरी है क्योंकि यहां ऑद DAY है जैसे जलन होती है या जलन होती है तपन होती है जैसे मनन होता है जैसे करन होता है जैसे चुपन होती है जैसे फिसलन होती है जैसे रप्टन होती है यानि जिनके बाद में नय या नय लग जाता है सब्दों के वो सारे सब्दों नाउन बन जाते हैं संग्या बन जाते हैं वेफ्ति वाचक बच जाते हैं वैसे ही सम के स्पीछे अगर नए या रड़े लगेगा तो समण हो जाएगा इसका मतलब समता का गुणका रहने वाला यानि जिसमें समता है जो ना मुसीवत में घबराता है ना ही खुसी में पूल के कुपा होता है जो हर समय समता में रहता है एकुलिटी में रहता है एक सार रहता है दुख में और सुख में ऐसे जो लोग हैं उनको सम से समण बने को और ये भारत के पुराने लोग हैं क्योंकि समता में रहने की जो विद्या है जो कला है वो बुद्ध ने सिखाई बुद्ध ने समता में कैसे रहते हैं और समता क्य चीज होती है यह पहली बार बताया और इसको सिखाया इसलिए कह सकते हैं कि बुद्ध के बाद के जितने लोग हैं वो समण है पर बुद्ध भी महा समण थे और उससे पहले के जितने लोग हैं वो भी समता में रहते थे इसके वो सारे लोग समण पर जो समता में ना रहता हो जो एक रूप में ना रहता हो जो उलट रूप में रहता हो वम माने उल्टी जो उल्टे रूप में रहता हो उसको वमण बोलते हैं यानि दो तरह के लोग हैं एक समण हैं जो समता में रहने वाले हैं एक वमन हैं जो उल्टे तरह के नेचर के अगेंस्ट में रहने वाले रूम तो यह जो समण सब्द है, यह समण सब्द अचानक चला कहां गया? कोई भी सब्द अगर भारत का पुराना कहीं चला गया है तो जायर सी बात है कि वो सब्द जिन लोगों ने गायब किया है उनके लिए जहर का काम करता है और जिनका सब्द गायब हुआ है उनके लिए वो अमत का यानि अमरत का काम करता है तो जो सब्द समण गायव हुआ है ये तनी आसानी से गायव हो नहीं सकता इसलिए कुछ सब्दों को जिनको बदल नहीं सके उनको उन्होंने मिक्स कर दिया इनको खतम नहीं कर सके मिक्स करके बदल दिया तो समण को खतम नहीं कर पाए क्योंकि यहां करोडों समण थे तो उन हमारे अधिकतर सब्दों में आधारे लगा दिया आधारे हमारा पाली के अंदर नहीं होता आधारे बाहर का सब्द है इसलिए पाली में आधारे कहीं है यह नहीं अगर कोई सब्द है जिसमें आधारे लगा हुआ है तो पाली का नहीं हमारा और नहीं बदला हुआ सब्द है आप मेहनत करते हो, आप समन हो, आप सिर्मन हो, आप मेहनत कास हो, हम तो आपको सिर्मन कहेंगे, सरम करने वाला कहेंगे, समता में रहने वाले लोगों को मेहनत करने वाला लोग कहने लगे, पर हमारे लोगों ने इसको एडॉप्ट पनासू कर दिया, कि हम तो सरम करने वाले हैं ये भूल गए कि हम समता में रहने वाले बुद्ध के जानतार बुद्ध से पहले के जानतार हैं जो दुख और सुखो को एक साथ देखने वाले लोग हैं मुसीबत को और खुशी को एक साथ देखने वाले लोग हैं जो यस को और बदनामी को नाम को बदनाम को एक साथ द लोग हैं और हमारे लोगों की जब जानकारी खतम होने लगी तो उन्होंने ये मान लिया कि हम सर्म करने वारे लोग है स्रे सब्द पाली में नहीं है हमारा नहीं है अगर स्रे जो बना हुआ है वो आधे शे से और आधे रह से मिलके बना हुआ है शेय वाला सब्द या शटकॉन वाला सब्द ये भी पाली का नहीं है भारत का नहीं है हमारा नहीं है इसलिए सिरी सब्द भी हमारा नहीं है पर उन्होंने सरम कहना सुरू किया जो हमारा सब्द नहीं है तो पाली की दिक्सानी में जब देखते हैं तो समझ सब्द मिलता है सर मंत्रा लेवाना वरादिया और हम को कह दिया कि आप सर्म करने वाली थे हैं. हो वो सब्द हमारे ने लिया और उन्होंने अपनी बुद्द्गता ओर दिखाई. हम्हारे जुसाध्य जुसा तैकार हैं वो अनका जो स्हाध्यच क्यान है वो उनकी किताबों पर आधारित है जो किताब है उन्होंने लिकी हैं जो हमारे बिक्रीत है इसल uhm समझ सकते हैं कि अगर कोई शाहित्यकार उनकी किताब में पढ़ के बखान करेगा तो उनी का बख covid करेगा जे ठीक ऐसे है जैसे कोई आदमी किसी company की नौकरी करता है उसका project बेषता है उसकी तारिफ करता है तो product कैसा भी है फिर वो company ही तार्ट करता है क्योंकि सब कुछ उसने company में वही सीखा है और वही उसको सिखाया गया है वैसे ही हमारे जितने विद्वान हैं उन्होंने उन्हीं के साहित्तों से उन्हीं के किताब से पढ़कर हमको ये कहा कि हमारी जो संसकती है वो सर्मन संसकती का युद्ध है ये बाट ठीक है कि सर्मन संसकती का युद्ध है पगर ये बात गलत है कि हम स्रम करने वाले समता में रहने वालों का समन लोगों का वमन लोगों से युद्ध है उनकी संस्कति अलग है हमारी अलग है तो समन संस्कति और वर्मन संस्कति का जुद्ध है सिर्मन संस्कति का और ब्रहामन संस्कति का नहीं है क्योंकि अगर आप सर्मन संस्काथि का बोलों गे तो और कह देंगे कि भाहर कि violence करने के अट प्रष्ण आउप आप न अप महनछाट करने आप सो फोल रहं वह संसकती है संकती बोते हैं इसको वो समण है इसलिए समण हम बहुत लोग थे यानि कि भारत में वमण की संक्या एक परसेंट से भी कम जो भार से आई वे लोग थे एक परसेंट से भी कम और अधिकता लोग सारे हजारों में लाकों में करोडों में सारे सारे समण तो हम सारे समण थे तो समण सब्द की ग्लेवरी इतनी जादा है और जो साहित्ते में मिलती है और जो साहित्तेकार बताते हैं और इधर हमारे भी जो जितने भी यहां पर समण भाई बहन हैं वो सारे के सारे इसको लगातार चेक कर रहे हैं और पढ़ रहे हैं और यह उनको ल प्राजासूक थे, जो उनके सहरापती थे, जो सिपाई थे, जो हिभास जीवग जैसे, जो महान जिक्षक कह सक थे, फिजिस थे और जो तक्षिला तक significant character pengparesPower से हमारे हमारे ड stereo जानकार बी है वो दुनिया की व्ही है हो समड़ संघंग की समड़ संस्क Hetty Friendic Candice जड़े हैं पूरे भारत में सुसले के आखिनी तक बहुत jest और वह संस्क totally क्या तो कहीं अता पता है साहित में बिनता बुद्ध के सहत्में बुद्ध महा समण है। इसलिए यहां जो यह बात है कि यहां समण संह के अंदर केवल समण ही हो सकता है इसका मेंबर, उसका खास कारणी है कि वमण नहीं हो सकता, एक यह limitation है, उसका region ही है कि हम दम नहीं सिखा रहें, तो यूनिवर्सल धम एक वैक्ती को purify करने की लिएapterång इसलिए जब वो गुद्ध बने तो बुद्ध के साथ में एक limitation होती है बुद्ध किसी वैक्ती में भेदभाव नहीं कर सकता, यानि कोई भी बुद्ध होगा उसके लिए सारी दुनिया के व्यектि बराबर होते हैं बुद्ध जानवर में व्यक्ति में पेडले में पौधे में किसी की वित्रही किसी को भी मना नहीं कर सकते उनको सबको पढ़ाना इंगोता है वो तब ही बुद्ध होते हैं इसलिए बुद्ध ने जो धम दिया है वो सब को दिया है वो वमन को भी दिया है और वो समन को भी दिया है वो खुद समन थे पर उन्होंने सब को दिया है इसलिए बुद्ध के धम के साहिते में समन और वमन सब्द आते हैं पर हमारी जो आइड है लोगों पर लोगों की संख्या पर नहीं इसलिए बहुत साय लोग कहते हैं कि समण संग का मतलब है बुद्ध का धमिक संग ऐसा नहीं है बुद्ध का धमिक संग भिक्वों का संग है विकुणियों का संग है उपासक और उपासी का जो धम सीखती है उनका है पर जो बाकी स समन्थ है उस्मे घिडगा बन चुका है चाहे उनका मत बदल चुका है चाहे वह चाहे वो जो गुरु दुर्बलनात हैं उनके हैं वो किसी भी मत के हैं अगर वो समण है तो वो सारे आते हैं इसमें धम की लिमिटेशन नहीं है अगर कोई धम को जानता है और बुद्दु को जानता है तो और ज्यादा अच्छा है क्योंकि अगर वो जानता है तो अपने महा समण को ब और समण के लिए ही ये सारा बना हुआ है तो इससे एक लिमिटेशन बन जाती है तो जब आप जाओगे तो आपसे बारवाद पुछा जाएगा समण का कौन-कौन समण है कौन-कौन समण है आप पहले ये बताओ तो एक सेंटेंस में तो जवाब ये है कि भारत के जितने पु कियोंतों समाऊएगा के ये समण क्या समण तो वह सारे समावड में कोई में लोग है उनमें अथे समन है क्योंकि कुछ जो नोग है जो वमन हैं उन्हों भी धर्म पर puerta cake वो उत्रिश्ट बने हे वह धर्रम परबलतीत तरके इसलाव अपनाया है उन ने धर्म-परवर्टित करके वह सिक्थ हैं उन्होंने धर्म-परवर्थित करके वह बोन्सारे समनु नहीं है यह द्यार mio तो फिर किसी को बताने में दिक्त आएगी तो उसको आसानी से कैसे बता सकते हैं आप उसको आसानी से कह सकते हैं कि जो वमन नहीं है और भारत का मूल निवासी है वो समन है यानि जो वमन नहीं है वो समन है तो मोस्टली जो पहचान है वो पुरानी पहचान जो पिचासी और पंदरेगी बताया उसी पर आधारित है, बस इसका द्हान लखना है کہ जो धर्म परुवटतित लोग है उनमें दो तरह के लोग है, एक समन लोगोने धर्म परुटत किया है और एक वमन लोगों ने किया है, वमन लोगों का जो कल्चर और जो संखति है वह डमनों के हिसा xa xa is तो समण है तो मैंबर है और अगर समन नहीं है तो नहीं है यह द्यान लखना क्योंकि समन संख केवल समनों के लिए तो सारे समन colabor इसके जनम्जात जितने भी समण दुनिया में हैं, चाए वो मा के पेट में बच्चा है, चाए वो बुड़ा मनने को त्यार है, चाए वो जेल में है, चाए वो डॉक्टर है, चाए वो मजदूर है, चाए वो किसान है, चाए वो पीचर है, चाए वो सलक पर भीक मांग रहा है, चाए वो खेट में हल चला रहा है, वो जो भी व्यक्ति समण हैं, वो सब इसके मेंबर होते हैं, मेंबर इसलिए होते हैं क्योंकि जो संग है, ये समण संग है, ये बुद्ध से भी पहले का बना हुआ है, बुद्ध ने नहीं बनाया, बुद्ध ने तो भिक्तु संग बनाया, भिकुनी संग बनाय उनके नियम बनाए और सुथ पीटक में उपासक और उपासिका को उनके नियम दिए उपासक का मतलब होता है जो बुद्ध के या भिक्तू के बरावर के आसन पर बैठ कर सिख्छा लेता है यानि कि जो उपासन पर बैठ कर धम को सीखता है जैसे बुद्ध है या भिक्तू है या कोई भिक्तु आए हैं और वो उनसे कहें कि मुझे धम चीकना है तो कोई महिला धम सीखेगी उनके बरावर के आसन पर बैठ कर उप आसन पर बैठ गर उसको बोलेंगे उपासिका यानि वो उसी समय तक उपासिका है जब उनका संग है पर अगर जब गरस्त में चले जाते हैं फिर वो समण है फिर उपासक उपाशी का नहीं है इसलिए समणो की संख्या करोलों में है उपासक उपासिका थोड़ी दिर दे के लिए बनते हैं विक्कु और भिकुनी लगातार रहते हैं जो जब तक चीवर पैंदे तब तक रहते हैं इसलिए उनके नियम अलग हैं ये नियम जो बनाए हैं उपासिक और उपासिका और भिकुर भिकुनी के ये बुद्ध ने बनाए हैं पर समड संग के जो नियम है वो बुद्ध से पहले की हैं वो इ गड़ राजे से साके गड़ राजे का साके गड़ राजे संग का कोलिय गड़ राजे संग से पानी के उपर रोहनी नदी के उपर जगड़ा हो गया और जगड़े को निब्टाने के लिए जो साकेगर राजय संग की जो मीटिंग बैठी गड़ों की जो मीटिंग बैठी उसमें ये डिसाइड हुआ भाहुमस है के हम युद्र लड़े और उस युद्र लड़ने को सिध्धत गौतम जवान ने उस समय जो सिध्धुदन के बेटे थे मना कर दिया तो संग का आदेस कर दोוא संग की आदेस नहीं मानते तो संग परिस्मेंट देता है तो संग ने सजा दी उनको साक्ग गड़राज संग से निकाला निया जेगा जो उन्होंने अपनी मड़ी से एकी गड़ राज संग छोड़ रहो तो इसका मतलब संध के नियम गड़ राज एसन के नियम से पहले से ही चले आ रहे ह Tampa कि यहां यहाँ जो गोलडन डूल बने हुए है यह एक साल की महनत के बाद बने है सारे जहां जितने भी लोग इखटे होते हैं रोज 200, 500, 300, उन सब लोगों ने लगातार матर लगातार матर करके लगातार बाचित करते there हैं दिन होती है लगता है किनी संग भी बैठता है ऐसेंबली होती है वह घुथा था वहां इन पारित होते हैं उन taraf होती है प। अन पर डिबेट होती थे पर आए उनसे नियम निकलकि का जिसका सबसे पहला जो नियम है वहारा है ये समण संग है केबल और केबल समण के लिए है इसकी सभा में इसकी संगती में इसके किसी भी काईकरम में गौर्मन की कोई भी आउशकता नहीं है और कभी गौर्मन आएगा इसलिए जब दिल्ली की संगती लगी तो दिल्ली की संगती में जो जगे ली हमने वो बीस पी के ए एमपी उस समय आना चायते थे मगर एमपी को इस ये कहकर कहती है कि आप समण नहीं है इसलिए नहीं आ सकते है आपका चुकि यह जो लेटर है आपने दिया है और यह पार्टी की तरफ से लेटर मिला है तो उन्होंने इस बात को सुकार किया और हमने उनका धन्यवाद वहीं को भीज दिया क्योंकि जो उन्होंने लेट दिया नहीं इसलिए ये भी धिया रखा जाता है कि समण संग्डी मीटिंग में कोई धर्म परवर्टतित अगर वमण भी है तो वह भी नाए नियम टूटा है हमारा किसी से लड़ाई नहीं है हमारी किसी से सतुतर नहीं है ना हम तो हाथ तरने की लड़ाई या डंडा और भारा लेके लड़ाई नहीं है तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-त का राज है उनका संग है क्योंकि संग में थोड़ी संग्या भी जादा हो जाती है और हम जो काम्याब नहीं उपाए और जो हमारे सारे अधिकार चलेगे हमारी असफलता का जो राज है वो राज रखका है क्या यह 29273 जात्मों करेंगे यह 29 लाग टुक्डए तुमारे च्हाजार साथ्सो तेतालिस जात्मों को ट्रोको जोड़ें को इसते ज्यादा बड़ी मजाक और कहीं दुनिया में हो नहीं सकती की 6173 जात्रीयों के ट्रुकडो को एक करने के लिए हमारे जो होनहार बिर्मार जो हमारे अगुवा है जो हमारे प्रधान हैं जो हमारे सेक्र transition है जो हमारे नेता नहोंने हम को बना इस लाओ है कि 29 लाख जो संग्धन है वो चैजार 733 जातियों को एक करकर पर हमारे अधिकार बापिस ले कर आएंगे और बस आज लाए और कल लाए इस उमीद और शासा में सत्तर साल चलेगे अधिकार तो कोई बापिस नहीं आया बेलकर अभिकार सारे चले पर हमारी आंख नहीं कुनी क्योंकि हमारी नियम्यताओं ने तो हमारी बुद्धी बनकर रखी आख कहां से खुले वह कहते हैं कि संग्थन के बिना कुछ हो नहीं सकता संग्धन की बिना कुछ चल नहीं सकता और उन्होंने संग्धन बनाए और सतर सालों में 29 लाग संग्धन बनाए अगर आप देखोगे कि एक साल में 40-45 संग्धन बने हैं तो तब जा कि 70 साल में 30 लाग संग्धन बने हैं रोज हजारों संख्या में संख्ण बना है और हम उन पर यकिन पर यकिन करे जा रहे हैं यकिन पर यकिन करे जा रहे हैं इस यकिन को तोड़ना होगा यह जो हमने संख्णों पर यकिन लगा रखा है उनकी हुनहार लोगों पर यकिन लगा रखा है हमें उनसे पूछना होगा भाई तेरे संक्रों से हमारा कितना भला हुआ हमने तो तेरे को चंदा भी दिया हमने तो सपोर्ड भी दिया तेरा जंडा भी उठाया तेरा वीडियो भी देखा तेरी वाहबाई भी की तेरी सारी बाते सुनी पर हमारे तो बच्चों के अधितार चले गए ये बात हमको लगातार लगातार उसे पूछना चाहिए और जैसा की समण संग ने पूरे हाउस ने ये नियम पास किया हुआ है कि हम चंदा नहीं देंगे तो उनको चंदा नहीं देना चाहिए चंदा देंगे जब इखटे होके आएंगे तब ये बात उनको बोल देने चाहिए और अब जंडा उठ ऑएंगे जब इखटे होके आएंगे तब और जो राज़नेदिक पार्टी उनको बोलना चाहिए यह भात इसलिए बहुत जरूरी है और यही काम कर रहा है कि जब तक हम इखटे नहीं होगे तब तक हम जीत नहीं सकते हैं क्योंकि और इसको बदलकर हमारे जो काबिल लोगें उन्हें कह दिया संग्ठन में सक्ती होती है वाई संग्ठन में सक्ती नहीं होती 29 लाग तुकड़े अलग-अलग किसको सक्ती दोगे उनमें जो सक्ती है वो एक दूसरे को ही खतम करने में लगी हुई है संग्ठों संग्ठों की पताधिकार से बात नहीं करनी है तुमको सिर्फ अपने संग्ठों के लिए जीनाहे रिवे 서wnा की मणना है ये बात हमारे上 expects के प्राबवर है क्यूंकि हमारे समाज के संगठनों ने लाखों टुकड़े कर दिये ठीक ऐसे जैसे हमारे समाज के हमारे संग के जातियों ने छह जार साथ सो तेतालिस टुकड़े कर दिये ठीक उसी पैटर्न पर हमारे उनतिस लाग टुकड़े अब हमारी संग्ठनों की हाथ पर जोड़े उनकी नेताओं की हाथ पर जोड़े पर कोई टस्रमस होने को त्यार नहीं कि जो पद का पोस्ट का प्रतिष्ठा का मंच का माला का गले में गंच्छा पेनने का हाथ में लगाने का फूटो कुछवाने का मुस्कराने का यह तना बड़ा नसा इतना बड़ा नसा है उससे बड़ा नशा है मंच पे भाष्ण देने मेरा भाष्ण हो जा कैसे 2 मिट का, 2 मिट दे दो, 2 मिट में पता नहीं कौन से समाज का कल्धाना कर देगा, 2 मिनट दे दो, कि जो 2-2 मिन वाला भाशन का है, ये अतने बुरे नशे हैं, इन नसों की वैसे उन्हों उनको ये भूल गए कि हमारा समाज हमारी वज़े से खत्ब हो चुआ है, और उनको नसे से बाहर निकलने की कहीं कोई जरूत नहीं है, उनको पूरा मज़ा रहा है, पैसा उनको हरवार साल में पहुंच जा हमारे सारे अधिकार हमारे लगबग चले गए, सारे अधिकार, कोई यहां दो सो सत्तर लोग बैटे हैं, कोई यह कह दे कि हमारे अधिकार बड़े हैं, कोई यह कह दे कि जो बावा साब अधिकार लाये थे, वो सारे हमारे ऐसे कैसे हैं, कोई यह कह दे कि हमारे अधिकार भ बच गए एक व्यक्ति वी ऐसा नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि बावा साब का कर्मा का कार्मा महीं ठेरा हुआ है जहां बावा सामने लेके आये थे एक व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि बावा साब का कार्मा 29 लाग संग्ठनों की वैसे आगे बड़ा कोई पूछा बाओ जी आप आए थे दिल्ली की संगती में कैसा है समेक्षा किए थोड़ा सा हाँ बहुत बड़ी आ है पर जागरती तो हो रही है यह वह बाओ जी जागरती कहां हो रही है आप जागरती किसको मानते हो आप बताओ अगर जागरती हो रही है तो कम से कम जितने अध तुम्हारे नीचे से निकल गए तुम जगे हुए हो या कि सको बता रहे हो वह अचुए हुए हो या तुम किसको बता रहे हो नीगटिव आ रहे है आप समझो जगे हुए तो है पर अधिकाँ जा रहे हैं ये的ою सभावा नहीं है कि जगे arte करो करो कि पूरी और सामने है बावो जी कैसी जागरतीए बात कर हमारी तो भाइ समख्चा करने वाले भी छोफो के भागे सवाल तो करो आप पूछो तो सही उनसे के भाइ जो आप अलग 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 लोगों को यह कहते हो के संख्ळन होने चाहिए संख्ष नGen Glad कोँब्र का ड्राम कर तो और इखरते हो जाऊ और विदे baba ब्रादरी छोड़ो इखरते हो जाऊ अब सब्क करो हमाराज लाटक कर करकारी करमचारी हो या र captured afarmas कि हम ये करेंगे रो करेंगे ये सब चीजे बंद करो अभी हमारा काम है एकटा होने का एकटा होंगे तो हम बच जाएंगे जो कौमें एकटा होती हैं वो कभी नहीं मरती और जो कौमें एकटा नहीं रहती हैं वो रोज मरती हैं ये प्राकरतिक सिधान्त है जो जंगल में अक मैंसे जो अलग होता है शिकारी उसी का शिकार करते हैं जुंड का कभी शिकार नहीं करते हैं क्योंकि जुंड अगर जानुरों का है और वो पलट गया और उसने दोड़ भी लगा दी तो शिकारी को पैरों से रौन देगा इसलिए जो शिकारी होता है वो पहले जुंड मैंसे किसी एक को अलग करता है फिर उसको मारता है जुंड को नहीं मारता करें तो संग पर कोई हमला नहीं करता बलतन संग हमला करता है संग शिकारी हो जाता है संग कभी शिकार नहीं बनता अगर आप सब इखटे हो जाते हो और इखटा करने में लोगों कामया हो जाते हो तो आप कि जैसे जैसे आपके खटे होते जाओगे वैसे वैसे आपकी एक्टरो सिटीज, आपकी बतारना खतम होती चले जाएंगी, फिर आपको S.C.S.T. Act to City Act की जरूती नहीं पड़ेगी. कहीं किसी को F.I.R. लिखाने जोती नहीं पड़ेगी. फिर तो आपके अगेश्ट में लोग F.I.R. लिखाएंगे. कि फलाने का बच्चा आया मेरे कान पेचाटा मारके चला गया. आपके संग होगा तो आपके बच्चों कुछ नहीं कह सकता. फलाने का आदमी आया मेरे मूच काटके चला गया. फलाने का आदमी आया मेरे बाल काटके चला गया. फलाने लोग आये उन्होंने मुझे क्या बोल करते ही को सब जानते हैं पर रोड़ा कहां है दिक्कत कहां आरही है हम जगे हुए नहीं है हम जगने का नाटब कर रहे हम इतने ज़्यादा द्यालू बने उए कि अगर कठोर बोल देते हैं तो उससे बीदिक्तत होती है के हमारे संग्षणों को हमारे नेताओं को इतनी कठोर भासा क्यों इस्तमाल कर दी अरे बच्चे मनने वाले हैं अगर कठोर भासा भी उनके कार में नहीं आती है तो दंडे उठाने पड़ेंगे बासा कठोर से कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि अगर बच्चे नहीं बचाने तो फिर तो बच्चों को मरने तो कोई दिक्त नहीं है पर अगर बच्चे बच्चाने तो कठोर होना पड़ेगा बासा कठोर करनी पड़ेगी और उनको डंडे उठागे सुपना भी पड़ेगा बिना इसके बात नहीं बनेगी क्योंकि खुद मैदान में पड़ेगा अगर बच्छों का अस्तितु बचाना है तो और नहीं बचाना है तो बच्चे दस पंद्रे बीस साल में खतम हो जाए जो दो चार पैसे आपने नौक ही आपको मिलेगी नहीं व्यापारा है नहीं आपके पास में बहर आपको जा नहीं सकते कहीं और कोई खेटी किसानी आपको Hollywood नहीं होगी नहीं मुस्दूरूरूम तो बच्चा नोख्री कहां करेगा सरकारी नोख्री है नहीं और प्राइवेट नोख्री में जात कुछ का मिलती है डॉक्टर को 10 रुत पार duż मिलेगा इंगी यह करनी करनी दफा मिलेगा करनी दाफ हो आपके बच्चे कहा जाएंगे तो तीसरी पीडी तक आते आते वहीं पहूंच जाओगे जहां तीसरी पीडी पेल है भावा रसाप कर ले उसका बाप पहले किसी किसी कि के यहां खेती मजदूरी करता हुआ मिलेगा कही ना कई कोई ना कोई काम करता हुआ मिलेगा किसी के पास कुछ नहीं था यह सारे जितने आई-पी-एस अपसर बिस्मेन और यह सब डॉक्टर नीनिय बने हैं यह बावा साब की महरवानी से बने हैं सब्तर साल पहले और बावा साब की महरवानी खतम होती जा रही है क्योंकि आप नहीं बनाया आप इकटे नहीं हुए तो तीसरी पिड़ते काते आते पिर वही हो ज पर अभी इस्तिति आपके हाथ में हैं अभी इस्तिति आपके हाथ में पूरी है आप चाहो तो कंटोर कर दो और आपकी च्छमता है वो बढ़ती जा रहे हैं यह जो समढ़ संग जब यह जहां अपना पुराना मेमराइज होके पुराना निकल के और पुराना यादा याद सो हजार की तो जो मीटिंग है इसे लग जाती है उसमें ज्यादा एफट नहीं करने पड़ते कुछ लोग टेड़े मेड़े चल रहे हैं वो भी आ जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि टेड़े मेड़े जो लोग है वो अभी संग्ठनों में और नेतागिरी में उल्जे हुए है उनको अभी संग समझ्मिन ही आता वो खुद में हैं और उनको यहां है लोगों को भी थोड़ी बुद्धी आएगी इसमें कोई शक्मा पर आप अपना काम जारी रखना है यह हमारा एक दिन का काम काम है यह 3045 दिन और 24 घंटे का काम है हमारा काम है जुड़ने का जुड़ माशिक हम जीते वहीं है जो जुड़े है जिद्ध हमारी जुड़ने की है जुड़ेंगे जीतेंगे जिद्ध जुड़ने की है जो पहले जुड़े है वो पहले जीते है जो पहले जुड़े थे वो जीत गए जो अब जुड़ेंगे वो अब जीतेंगे जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां ज प्रतम हो जाएंगे फिर जुड़ने लायक बचेंगे नहीं क्योंकि अगले 30 साल तक तो आप जुड़ने के लायक नहीं बचोगे आप गोटी कमाओगे भीक मांगोगे मजदूरी करोगे या जुड़ने जुड़ने के लिए पोटल पे आने जाने के लिए ना लैपटोप हो और जाके का तुझे को इंटरनेट जो तनी है ये हालत आएगी हमारे पड़े लेखे लोगों के भी आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है अगर आख उठाके देखोगे तो भविश्चे सामने दिखाए दे रहा है इसको बदल सकते हैं हम क्योंकि संग में सकती होती है हो जाएंगे कुछ नहीं करना है कोई संगर्स नहीं करना है कुछ नहीं करना है सिर्फ संगे सत्ती केना है और संगंग को को नमन करता हूँ, दुपेर को दो बजे रोटी खाने के बात कहना है, संगहंग नमानी, संग को नमन करता हूँ, और सोने से पहले कहना है, संगहंग नमानी, संग को नमन करता हूँ, और जब भी संग की कॉल आए, दोड़े-दोड़े चले आना बिना सोचों के सोचे, और इ से नमबर का आएगा जो चंदा कभी नहीं यानि समर्संद चंदा कभी नहीं लेता उसका क्या है ये जो कंसेट पर लगाता लोगों को बताना है जितनी जल्दी हम बताते जाएंगे उतनी जल्दी हम लोगों को जोड़ते जाएंगे और जितनी जल्दी जोड़ते जाएंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तू थियंपी बुद्धं सरनं गच्छामी तू थियंपी बुद्धं सरनं गच्छामी तू थियंपी धम्ममर्सरनं गच्छामी भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छानी, भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छानी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छानी, ततियं पी धम्मं सर्मं गच्छामी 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 साथु, साथु, साथु झाल झाल